प्लीज सब्सक्राइब आर चैनल एंड प्रैस दे बैल आइकन दोस्तो नमस्कार हमारी यूट्यूब चैनल एलेस होम डिजाइन पर आपका स्वागत है जैसा कि आज आज आप स्क्रीन पर देख रहे हैं यहां पर हमारे पास एक डिजाइन है एक के मोडर स्टाइल कोठी का डिजाइन है और साइज की बात करें तो साइज है हमारा पचपन बाई पचपन फिट दो मंजिल डिजाइन है और इसके अंदर हमने क्या क्या बनाया है उसको मैं आपको इसी वीडियो में पूरा दिखांगा तो आपसे रिक्वेस्ट कुंगा आप वीडियो को पूरा देखें वीडियो थोड़ा लंबा हो सकता है तो पूरा देखें और चैनल को अगर आपने अब तक सब्सक्राइब नहीं क्या तो चैनल को सब्सक्राइब जूरूर कर ले तो आईए देख लेते हैं अंदर से इसक यहां पर मैं आपको बिल्कुल अराम से समझाऊंगा देखिए यह लिजी यह आप देख सकते हैं कि इस टाइल का इसके अंदर जो ग्राउंड फ्लोर है उसके अंदर तीन हमारे जो बेड्रूम होगे लीइंग रूम होगा किच्छन टॉयलेट दो टॉयलेट पात्रूम होग आपको दिखा देता हूं और जो घर होगा हमारा चारों तरफ से होगा वेंटिलेशन के लिए सारा पिल्कुल खुला रहेगा से एकदम अच्छी तरह से बुनाया गया है तो यहां पर देख लें फर्स्ट में मैं आपको यहां से आपकी एंट्री होती हैं से हमारी में सतंब दिखे जहां देता हैं पर एparable जैर से हमारा दूसरा बैड्रूं होगा यह वी बारा मारा साइज का सामने सी जो हमारा हाल है खाल希望 हो इसके बाद हमारा एक बैड्रोंन यहां का कॉर्णर भी होगा इससका पारा कि बारा होगा और इसके साथ हमने आट así्ट और हन् Receं औ टाइस टॉइलेट बात्रूम है और इसका टॉइलेट बात्रूम का साइज है शाड़े चार बाइस साथ फिट जो पीछे हमने एक बैडरूम दे रिखा थे परेंगल में वह हमारा दस बाइबारा फिट का है आप जाहें तो इसे स्टोर्रूम बना सकते हैं पर बैडरूम बन लेटेस्ट डिजाइन का बात्रब वाला आपका यहां पर यह टॉइलेट बात्रूम होगा यहां भी देखिए टॉइलेट की इसके अंदर मैंने यह देखिए यहां से मापको दिखा देता हूं यह देखिए इंगलिस सीट आप लगा सकते हैं उसके बाद इसके पीछे इसके अंदर से उपर जा सकते हैं तो यहां पर देख लें तीन बैडरूम हो गए आपके लिविंग एरिया कीचन सब कुछ हो गया तो उपर का जो प्लान है मैं आपको दिखा देता हूं यहां पर देखिए यहांगे हमने इसको कवर करते एक सोटा सा ब्रामदा यहां पर वह को जरना दिया है कि अफरन उसको जो सेगिंद फ्लॉर है वो देख लेते हैं सेगंड फ्लॉर पर देखिए हमने देखिया के दो बालकने रखी घोए मं यहांद पर देख लें उपर टीन बैटरूम हो जाएगा अपके eu बालकनी आगे और एक बिजा और पिछी मिल पिछे का जो हमारा मैं पिछे के बैडरूम की बात कर रहा है जो यह बैडरूम है हमारा पिछे का इसका साइज है बारा वाई 14 फिट 10 इंच और इसका जो हाल हो उपर हाल के हंदर सी हमारा जो दर्वाजा लगा है पिछे जाने के लिए पिछे बालकनी के लिए दर्वाजा औ उसके बाद जो आगे है यहां पर यह रही मैं इसको आपको पूरा कवर करके दिखा देता हूं करें यहां पर देखले यह बालकनी यहां पर स्टाइलिस बनाए है और उसके बाद एक बैड्रूम हमारा यहांपे होगा बारागुना बारागुना चोहदा का हमारा वेहां यह देखने इसको आप तो यहां पर बना सके टोइलेट बादरूम पिछे बिल्कुल साइज उसी जगहे पर हुगा और कि जो हमारे शिडिया थी वह भी देखने कंप्लीट होने के बाद हमारा डिजाइन ऐसा रहे गा हूपर से हमें इसको बिल्कुल फ्लैट रखा है यह पर सिर्फ सीडियां है सीडियों को पर से कवर किया है और शन्ठ सल्व डाल दिया है उपर और पीछे का जो डिजाइन है बालकनी के ऊपर हमने यहां पर स्लैब डाल दिया है यह स्टाइल रहेगा पीछे से ज्यादा हमने पीछे कुछ गोनी लगाया है सिंपल डिजाइन रखा है तो देख लेंगे है हमारा आज का डिजाइन पच्पन बाई पच्पन जो आपकी बाउंड बाल देख रहे हैं यह पच्पन बाई पच्पन के अंदर ही हमारा डिजाइन है काफी अच्छा डिजाइन है और डिजाइन की अगर कोस्ट की बात की जा आप में दोजार रुपए पे करके इसका जो प्लान है वो खरीज चकते हैं अगर आप ऐसा डिजैन बनवाना चाहते हैं तो तो चलिए आज के वीडियो में इतना ही नेक्स वीडियो मिलती है एक और नए डिजैन की साथ